जैसा कि हम सब जानते हैं कि फरान अक्तर और श्रदा कपूर स्टारर रॉक्स ओफिस पर कुछ खास कमल नहीं दिखा पाई जहां रॉक ओन वान एक हिट थी वहीं रॉक ओन टू बुरी तरह फ्लॉप हो गई लेकिन इस फिल्म के दौरान फरान अक्तर और श्रदा कपूर के अफैर की खबरे बहुत उड़ी यहां तक कि लोग ये भी कह रहे थे कि फरान अक्तर और श्रदा कपूर लिविन रिलेशन्शिप में रह रहे हैं क्यूकि श्रदा को कई बार परान के घर से लेट नाइट निकलते हुए देखा गया है और उनकी नजदी क्या तो सभी को नजर आही रही हैं लेकिन जब इस सिल्सिले में श्रदा से पूछा गया तो उन्होंने कहा हर चीज़ की एक लिमिट होती है आप लोग ऐसे ही किसी के बारे में कुछ भी नहीं सोच सकते सिर्फ इसलिए क्यूकि आपको लिखना है आपको लोगों की भावनाओं की कदर करनी चाहिए और जो लोग इसमें involved हैं उनके बारे में सोचना चाहिए ओहो ये सब सुनकर तो लगता है कि श्रदा को गुस्सा आ गया लेकिन सच क्या है ये तो वो और फरहानी जाने जहां तक बात रही लोगों की तो श्रदा कुछ तो लोग कहेंगे लोगों का काम है कहना इसी के साथ श्रदा कपूर को हमारी तरफ से ओके जानू के लिए बेस्ट आफ लग